गुड मॉर्निंग आल आफ यू स्वागत है आपका हमारे इस नए किचन चैनल में किचन विद्द नूर सवा अभी आपको कच्री रेसिपी बनाने का तरीका बताऊंगे सबसे पहले राद को दाल भिगा के रख देंगे उसके राद अच्छे से वाश टर लेंगे फिर एक यूजर में डाल के बारीक पेस्ट बना लेगे अच्छे बदाल का पेस्ट बारीक करके पीस लिया है इसमें डालेंगे बंद को भी उसके बाद प्याज एक दर्मयान ही साइस का इसके बाद हरा धन्या मेडिया और तीन से चार हरिमेश कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्वाद अनुसा नमक रचछी से मिक्स कर लेंगे आपसे ही अच्छी से मिक्स करेंगे उसके बाद दीफ फ्राइगे इसके बाद दीफ प्राइगे अनुसा करेंगे यदि हमने कर रही है, इस देंड़, टीफ्राइ दिलिए, ओले है अब इसे अब फ्राइ करें यदे गरंब हो जाए, अच्छा से बरिफ में आए अच्छा क्रिस्पी बर्च कच्री बनी अब इसे अच्छा महरून बोल्डन पौने तक आप इसे फ्राइ करें, एकदम क्रिस्पी लगेगा खाने में आप देख सकते हैं, इसका कलर चीच हो गया है, तो आप इसको पलड़ते हैं कि अच्छा महरून सकते हैं यह देखिए हमारा कच्री लगभग तयार हो गया इसी तरह सारे कच्री को फ्राइब कर देना इस तरह से सारे को निकाते हैं इसे सारा तेल निकल जाता है इसली तेल कम लगता है इसमें तयार है जातव सेके इस तरह सारे कच्री को चान इस तरह से लगके थो 가격ागं होतो है ची तरह से प्राइब को भादाली ना दर सारे को प्राइब को यह श्याही है एक स्व ribb इसी तरह से सारे कचली को डीप फ्राइक कर लेगें अच्छा गोल्डन ब्राउन वने तक तो ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगेंगे और बहुत ही टेस्टी ये हमारा कचली रेसिपी मसल से खान आपसे बेल आड़ें पर क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट वक्स में कमेंट करें